Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में designer sabyasachi blouse ki cutting और स्टिचिंग करना सीखेंगे। इसे हम 32 साइज़ का बनाएंगे फ्रेंड्स और boat neck पे बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने लाइनिंग को डबल फोल्ड करके रख लिया है। इस पे बैक पार्ट की मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पे बैक पार्ट की कटिंग हमने कर ली है। लंबाई हमारी चौदह इंच है, एक इंच मार्जिन का प्लस करके पंद्रह इंच ले लिया है। शोल्डर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे साढ़े छः इंच है, पीछे का हमारा boat neck रहेगा। आर्म होल देखिए छः इंच लेंगे और ये हमारा हमने आर्म होल इसलिए छः इंच लिया फ्रेंड्स क्योंकि फ्रंट में हमारा डीप नेक है। चेस्ट का चौथाई हमने ले लेना है आठ इंच, दो इंच हमने मार्जिन का रखा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए हाफ इंच हुकाई का हमने छोड़ देना है। कमर का चौथाई लेना है साढ़े छः इंच, छब्बीस कमर है। एक इंच टक्स का लेना है, दो इंच मार्जिन का। और टक्स लगाने के लिए देखिए फ्रेंड हमने हाफ इंच की टक्स लगाई है और कमर का हाफ करके गले की चौड़ाई यहाँ पे हमने साढ़े तीन इंच ली है। तो इस तरह से हमने अपने बैक पार्ट की मार्किंग करके कटिंग कर ली है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पे अपने फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो ये जो हमने हाफ इंच हुकाई का मार्जिन लिया था उसको फोल्ड कर देंगे, ये देखिए। और एज टिज अपने बैक पार्ट को हमने उतार लेना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसको उतार लेते हैं। बैक पार्ट को उतारने से हमारा टाइम बच जाता है फ्रेंड, क्योंकि हमने बैक पार्ट की तरह ही फ्रंट पार्ट की मार्किंग पहले करनी होती है। और अब देखिए हमने यहाँ पे सारी लाइनों को सीधा कर लेना है, डार्क कर लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब सबसे पहले हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेंथ को बढ़ा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने लंबाई हाफ इंच एक्स्ट्रा ली है। अब यहाँ पे हम आर्म होल पे गहराई देंगे। तो देखिए शोल्डर आर्म होल हम बैक की तरह नाप लेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए। अब ये हमारा boat neck का ब्लाउज है, शोल्डर ज़्यादा है फ्रेंड्स, तो हाफ इंच हम अंदर की साइड लेते हुए आर्म होल की गहराई देंगे। तो यहाँ पे हमने हाफ इंच अंदर लिया है। तो देखिए इस तरह से करके हमने गहराई को दे देना है, ये देखिए। अब यहाँ से देखिए फ्रेंड अपने गले की लेंथ लेंगे। गले की लेंथ यहाँ पे हमने सात इंच ली है। टक्स पॉइंट लेंगे फ्रेंड्स, चेस्ट का चौथाई प्लस एक इंच लेते हैं। तो यहाँ पे चेस्ट हमारी बत्तीस है, तो हमने नौ इंच पे लेना है। हाफ इंच हम इसमें और ऐड करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये हमारा boat neck का ब्लाउज है। डीप नेक के अकॉर्डिंग boat neck में थोड़ा हम एक्स्ट्रा टक्स के लिए लेते हैं, तो हमने हाफ इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है। और ये बेल्ट की लाइन हम अपने टक्स की लाइन से दो इंच नीचे लेते हैं। तो इस तरह से हमने साढ़े नौ इंच पे टक्स की लाइन और साढ़े ग्यारह इंच पे बेल्ट की लाइन को मार्क किया है। ये हमारी बेल्ट की लाइन है और ये टक्स की लाइन है फ्रेंड्स।
अब देखिए अपने गले को हम मार्क कर लेंगे। तो देखिए मैं नीचे की साइड हमने साढ़े तीन इंच ले लेना है और साढ़े तीन, सात इंच का एक बॉक्स बना लेना है। भी गले का शेप देंगे, पान आकार में या भी आकार में कोई भी शेप दे सकते हैं। देखिए हम भी हमने पान के शेप में दिया है। टक्स की चौड़ाई लेंगे फ्रेंड, चेस्ट का दसवां यानी थ्री पॉइंट टू इंच पे, तीन दशमलव दो पे हमने लिया है। नीचे भी हमने उतना ही ले लेना है। ये देखिए अब इस पर हमने एक लाइन खड़ी मार्क कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब हम टक्स लगाएंगे हमारी चेस्ट और कमर में छः इंच का अंतर है। कम चेस्ट हमारी बत्तीस है, कमर छब्बीस है फ्रेंड। तो हमारा इस दोनों के बीच का अंतर जो आएगा छः इंच का आएगा। तो उसमें से हमने दो इंच का जो टक्स है पीछे के लिए लगा लेना है और जो चार इंच का टक्स बचेगा फ्रेंड तो इस कर, इस तरह से करके हमने डिवाइड कर देना है। देखिए दो इंच की टक्स हमने लगानी है। तो सेंटर की लाइन से एक इंच इधर और एक इंच इधर हमने ली है। तो इस तरह से करके मैं दो इंच की टक्स हो जाएगी फ्रेंड। बेल्ट लाइन तक इसे हमने सीधा रखना है और इसके बाद टक्स की लाइन में इस तरह से तिरछा मिला देना है। ये देखिए अब देखिए फ्रेंड टक्स की जो हम लंबाई लेते हैं वो चेस्ट का तेरहवां भाग लेते हैं। तो चेस्ट का तेरहवां भाग अगर हम लेंगे फ्रेंड्स तो बत्तीस में अगर हम तेरह से डिवाइड करेंगे बत्तीस को तो हमारा सवा दो के लगभग आएगा। ये देखिए टू पॉइंट फोर आया है। तो सवा दो के अकॉर्डिंग हमने टक्स लगानी है। तो देखिए इस तरह से करके आप चाहे तो इस तरह से नाप लें फ्रेंड्स। टक्स का पहले एक साइड नापेंगे, ये देखिए तब भी हमारा सवा दो ही इंच आ रहा है। ये यहाँ पे देखिए जितना हमारा यहाँ पे आएगा उतना हम सेंटर पे लेंगे। तो देखिए सवा दो इंच हमारा इस तरह से अच्छा आ रहा है। तो सवा दो हम सेंटर पे भी ले लेते हैं और सवा दो यहाँ पे भी ले लेंगे। इस तरह से हमारी टक्स का जो पफ बनता है परफेक्ट बनता है फ्रेंड और अच्छे से बन जाता है। आप किसी भी साइज में इस तरह से निकाल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जो हमारी टक्स और बेल्ट की लाइन की का डिस्टेंस है, आप चाहे तो इसे डिवाइड कर लें। हमने देखिए टक्स की लाइन तक इस शेप को मिलाना है और जितना हमारा टक्स की चौड़ाई है फ्रेंड्स थ्री पॉइंट टू पे, सेंटर से इस साइड भी हमने थ्री पॉइंट टू इंच पे और लेना है। देखिए इस तरह से करके हमने दोनों साइड से three point two, three point two ले लेना है। और इस तरह से देखिए हमारा जो कटोरी बना है फ्रेंड्स कितना अच्छे से बन के आया है, सर्कल में, राउंड हाफ, हाफ सर्कल बन के आया है। और यहाँ पे जहाँ पे हमारा तैयार फ्रेंड्स वहाँ से एक इंच अंदर लेते हुए इस शेप को हमने इसमें मिला देना है। अब देखिए कमर पे जो हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे इस तरह से लेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे कमर का चौथाई लेना है साढ़े छः इंच और जो दो इंच की टक्स लगाएंगे फ्रेंड्स ये वाली, तो दो इंच टक्स के लिए लेना है और अब दो इंच मार्जिन का ले लेंगे। इस तरह से हम अपने कपड़े को बढ़ा लेंगे फ्रेंड्स, हमारा कपड़ा छोटा नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए चेस्ट के पास हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है और इस तरह से लाइन को मार्क कर लेना है फ्रेंड्स। अपने बैक पार्ट को लेना है और इस तरह से रख करके बैक पार्ट के बराबर फ्रंट पार्ट की लाइन को मार्क कर लेना है और इस तरह से देखिए तिरछा मिला देना है फ्रेंड्स। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे मार्किंग के अकॉर्डिंग। तो देखिए कितना आसान है फ्रेंड्स sabyasachi blouse ki cutting करना। तो यहाँ पे हमने मार्किंग के अकॉर्डिंग देखिए कटिंग कर लेनी है।
अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा इसमें दो ही पार्ट कटता है, ये एक गले का होता है, एक बेल्ट का। तो अब हमने ये टक्स को इस तरह से कट करके देखिए पिन लगा देनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा पफ बनता है कटोरी में। देखिए अब अपने बेल्ट के टक्स को क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो हमने टक्स लगाई है दोनों साइड हमने एक एक इंच लिया है। जब भी हम टक्स की मार्किंग करते हैं फ्रेंड्स, एक साइड हाफ इंच लेते हैं और एक साइड जितना हमारा बचता है पूरा रख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने दोनों साइड इक्वल रखा है फ्रेंड्स। तो इसके लिए देखिए हमने जब इस बेल्ट को क्लोज करना होता है तो इस तरह से क्लोज करते हैं, हाफ इंच एक्स्ट्रा ऊपर की साइड छोड़ते हैं और कमर की साइड एकदम लाइन पे ही हम पिन लगा लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से करके हमने इसकी मार्किंग करनी होती है। अब हमने दोनों पार्ट को कपड़े पे कट कर लेना है। पेपर पे हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। लाइनिंग पे देखिए हम इस तरह से कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने अपनी लाइनिंग को लेना है और इस पर अपने बेल्ट वाले पार्ट को देखिए इस तरह से रखना है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा और चेंज करना होगा फ्रेंड्स, जब हम इसको इस तरह से रखेंगे तो हमारा सीधा नहीं आ रहा है। तो देखिए इस तरह से हम मार्क करेंगे ताकि हमारा पार्ट सीधा हो जाए। तो हमने हाफ इंच इस तरह से करके फिर से मार्क कर लिया है फ्रेंड। तो एकदम परफेक्ट हमारा पार्ट आएगा। सिलाई करते समय आप देखिएगा कहीं से भी छोटा बड़ा नहीं होगा अगर आप इस तरह से कटिंग करेंगे तो। तो देखिए हमने यहाँ पे हाफ इंच इसको भी कट कर लिया है। अब इस पर एक हम अलग से डिज़ाइन बनाएंगे फ्रेंड्स। दो इंच देखिए हमने ऊपर लिया है और दो इंच मार्जिन का छोड़ देना है और यहाँ पे देखिए कॉर्नर पे हाफ इंच लेना है फ्रेंड्स सिलाई का। और फिर देखिए इस तरह से इसमें हमने शेप देना है। आप ये शेप ना दें फ्रेंड्स तब भी आपको कटिंग इस तरह से करनी होगी। ये शेप हमने अलग से दे दिया है, इसमें थोड़ा सा हमने डिजाइन बनाया है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब स्टिच मार्किंग कर लेंगे। इसमें हमने मार्जिन नहीं लेना है क्योंकि हमने मार्जिन पहले ही ले लिया है। और स्टिच देखिए हमने यहाँ पे इसकी मार्किंग करके कटिंग कर लेनी है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देखिए कटोरी वाले पार्ट को कट करेंगे, इसे हमने स्टिच कट किया है। तो हमने कटोरी में जो पिन लगाई थी फ्रेंड, पिन को निकाल लेंगे। और अब देखिए जैसे पहले हमारा ये पार्ट है इसको पहले मार्क कर लेते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस टक्स को हम फोल्ड कर देंगे और इसमें हमने दो इंच की टक्स लगाई है फ्रेंड्स। दो इंच की हम टक्स को मार्क करेंगे। इससे ज़्यादा हम इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं दबाएंगे ना तो हमारा पार्ट छोटा पड़ जाएगा। तो देखिए हाफ हाफ इंच का हमने मार्जिन ले लेना है। तो हमने बस यहाँ तक मार्जिन लेना जहाँ तक हमारे पार्ट है, जहाँ तक हमारी हुकाई की पट्टी आती है फ्रेंड। हमने इसमें हुकाई नहीं लगाना है क्योंकि हम बैक ओपन बनाएंगे, फिर भी हमने सिलाई करने में जो पार्ट मारा जाएगा उसके लिए हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो यहाँ पे हमने मार्किंग के अकॉर्डिंग कटिंग कर ली है। और देखिए टक्स के पास हम कट लगा लेंगे।
तो हमने दोनों पार्ट को कट कर लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए लाइनिंग हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे कपड़े पे, क्योंकि हमने स्लीव पे लाइनिंग नहीं लगानी फ्रेंड्स, जिसका ब्लाउज है वो स्लीव पे लाइनिंग नहीं लगवाएगा। तो देखिए एक साइड से हमने बॉर्डर को निकाल लिया है और अब हम अपने स्लीव के लिए कपड़े को फोर फोल्ड करेंगे। और देखिए फ्रेंड फोर फोल्ड हम अपने चेस्ट का चौथाई लेते हैं, हमने आठ इंच पे फोल्ड किया है। अब स्लीव के लिए हमारी दस है तो एक इंच हमारा मार्जिन है, तो हमने देखिए ग्यारह इंच पे मार्क कर लिया है और इसको हमने लाइन को मार्क कर लेना है। ये एल्बो स्लीव है फ्रेंड्स, इसके लिए हमने यहाँ पे तीन इंच की एक लाइन और मार्क करनी है। ये देखिए, और दो इंच हमने नीचे मार्जिन छोड़ देना है। अब इसी मार्जिन के अकॉर्डिंग इस पर हमने शेप देनी है फ्रेंड्स। स्लीव राउंड देखिए यहाँ पे हमारा ग्यारह नौ इंच, साढ़े नौ इंच है, तो हमने देखिए पौने पाँच इंच ले लेना है और दो इंच मार्जिन का लेके इस तरह से कटिंग और फिटिंग की लाइन को मार्क कर लेना है फ्रेंड्स। कटिंग कर लेंगे अब। तो यहाँ पे हमने स्लीव की कटिंग कर ली है, तो देखिए तैयार पे कट लगा लेंगे और अब सेंटर पे भी हमने कट लगा लिया है फ्रेंड्स। और देखिए हाफ इंच की हम गहराई दे देंगे जो हमारे फ्रंट पार्ट में आएगी। तो यहाँ पे हमने स्लीव की कटिंग भी कंप्लीट कर ली है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारी कपड़े में डिजाइन दी हुई है एक ही साइड की है, तो हमने सारे कपड़े को इस तरह से रखना है ताकि हमारी डिजाइन उल्टी ना हो। तो कटिंग कंप्लीट हो गई, इसकी सिलाई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे ये जो अगर हमने हुकाई की पट्टी लगानी है फ्रंट ओपन बनाना, तो जैसे हमने मार्केट उस तरह से कट कर लेना है। तो यहाँ पे हम क्लोज करेंगे फ्रेंड, तो हमने हल्का सा देखिए राउंड दे दिया गले के पास। और अब अपने कपड़े को हमने उल्टी सीधी साइड से रखा है, इसके ऊपर लाइनिंग को रख लिया है। अब हम गले के शेप के अकॉर्डिंग इसकी सिलाई कर लेंगे फ्रेंड्स, एक पैर का मार्जिन लेते हुए। अगर आपने इसमें पेस्टिंग पेपर लगाना हो तो आप पेस्टिंग पेपर लगा सकते हैं फ्रेंड्स। तो हमने यहाँ पे लेस लगानी है और हम पेस्टिंग पेपर नहीं लगाएंगे। तो हमने देखिए कपड़े को सीधी साइड से रख के उसके ऊपर लाइनिंग को रख के एक पैर का मार्जिन लेते हुए इस पर सिलाई कर लेनी है, क्योंकि हमको यहाँ से गले को पलटना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने सिलाई कर ली है। अब देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने कपड़े की कटिंग कर ली है। अब देखिए छोटे छोटे कट्स लगा देंगे, इससे क्या होगा कि हमारी जो सिलाई है अच्छे से बैठ जाएगी फ्रेंड, फिनिशिंग दिखेगी इसमें। तो देखिए इस हमने कट लगा लिया है। अब इसको पलट करके एक सिलाई हमने इसके ऊपर चला देनी है। आप चाहे तो इस पर ये सिलाई ना चलाएं, प्रेस लगा लें तभी आपका कपड़ा अच्छे से बैठ जाएगा। आप चाहे तो इस पर रफ स्टिच भी लगा सकते हैं फ्रेंड, बाद में इस, इस स्टिच को खोल सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरह से करके गले की सिलाई कर लेनी है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, अब इसको हम उल्टी साइड से करेंगे और चारों तरफ से कच्ची सिलाई डालते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे फ्रेंड। ये हमारा कपड़ा थोड़ा सा धागे वाला था फ्रेंड्स, इसमें धागे ज़्यादा निकल रहे थे, तो हमने देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा कट किया है ताकि इसको हमने सिलाई करने के बाद कटिंग करने में आसानी हो जाए। तो यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को हमने कट कर लेना है।
और देखिए जो हमने मार्जिन लिया था उसके अकॉर्डिंग इसकी मार्किंग कर लेते हैं फ्रेंड। मार्जिन के अकॉर्डिंग अगर हम सिलाई करेंगे तो हमारा कपड़ा एकदम परफेक्ट आएगा, छोटा बड़ा नहीं होगा। और देखिए हमने टक्स की मार्किंग कर लेनी, जैसे हमने टक्स लगाया था तो हमने मार्क कर लिया है। अब देखिए उसी के अकॉर्डिंग टक्स की सिलाई कर लेंगे और सिलाई को हम डबल कर लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए कितना परफेक्ट देखिए फ्रेंड्स हमारा पार्टी वाला ब्लाउज का बना है। तो हमने जैसे इस वाली कटोरी को बनाया तो दूसरी कटोरी बना लेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे हमने दोनों कटोरी को बना लिया है। ये देखिए परफेक्ट उभार के साथ हमारा दोनों पार्ट तैयार हुआ है, एकदम परफेक्ट दोनों पार्ट बना है फ्रेंड्स। अब देखिए हमने यहाँ पे नीचे एक कपड़ा लगाना, कपड़े की पट्टी लगानी है दोनों पार्ट को ज्वाइन करने के लिए। इसके लिए देखिए हमने इस कपड़े को डबल फोल्ड करके इस तरह से ले लिया है। आपको जहाँ तक गले को खुला रखना है फ्रेंड्स वहाँ तक आप गला खुला रखिए, इसके बाद पट्टी को लगा दीजिए। तो हमने यहाँ पे अपने गले को सात इंच लेंथ में रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं फ्रेंड्स। दूसरा पार्ट भी देखिए बराबर से रखते हुए ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने ज्वाइंट कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड नीचे की साइड से हमारी पट्टी एक्स्ट्रा है इसी शेप में कट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने कटिंग कर ली है। अब जो हमारी पट्टी है फ्रेंड इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे तो अच्छी फिनिशिंग दिखेगी। और अब देखिए गले पे हमने लेस लगा लेनी है। लेस की सिलाई को हम डबल कर लेंगे, दूसरी साइड भी लेस को लगा लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे लेस लगा के कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स। अब इस पर अपने बेल्ट को हम ज्वाइन करेंगे तो इससे पहले हमने बेल्ट को हम देखिए लाइनिंग और कपड़े के साथ बैठा लेंगे फ्रेंड्स। इसे भी हमने पलट लेना है। तो देखिए हमने कपड़े को सीधी साइड से रखा है, इसके ऊपर लाइनिंग को रख लिया है। और नीचे देखिए फ्रेंड्स शेप के अकॉर्डिंग हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमने सिलाई करनी है। मार्जिन आपने जितना लिया हो फ्रेंड्स उसी के अकॉर्डिंग सिलाई करिएगा। और हमने कट पहले से लगा रखा था, कट को कट से मिलाते हुए पार्ट को रखा है और सिलाई कर ली है फ्रेंड्स। इससे हमारी सिलाई एकदम परफेक्ट आती है, दोनों साइड इक्वल आती है। और देखिए अब इसमें हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। अब ऊपर की साइड देखिए फ्रेंड्स, ऊपर की साइड भी हमने शेप के अकॉर्डिंग सिलाई करनी है। इस साइड हमने एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई करनी है। अब देखिए फ्रेंड्स एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे इस इस साइड भी। तो हमने दोनों साइड इस तरह से कट लगा लिया है। कट को अच्छे से लगाना फ्रेंड, हमारा कपड़ा कटने ना पाए। और अब देखिए इसको इस तरह से हाथ डालते हुए पलट लेंगे।
तो देखिए कितने अच्छे से ये पलटा जाता है फ्रेंड्स। और इसके कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेना है किसी नुकीली चीज़ से। दोनों साइड के कॉर्नर को हम निकालेंगे। तो देखिए हमने अब ऊपर से एक सिलाई और चला लेनी है इसके ऊपर। ये सिलाई आप ना भी चलाएं फ्रेंड तभी चलेगा, इस पर आप प्रेस लगा लेंगे तब भी फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। तो हमने यहाँ पे देखिए सिलाई इस तरह चला लेनी है। ऊपर के साइड भी शेप के अकॉर्डिंग हमने सिलाई को चला लेना है और बाकी चारों तरफ कच्ची सिलाई लगा के फ्रेंड्स एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने बेल्ट वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लिया है। अब इसे देखिए अपने गले वाले पार्ट पे लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इस वाले पार्ट को लेना, टक्स को देखिए फ्रेंड कट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे हम मार, मार्किंग लगा लेंगे, इसी के अकॉर्डिंग इस पर हमने इसको ज्वाइंट करना है, हाफ इंच के मार्किंग के अकॉर्डिंग। और देखिए इस तरह से हमने आसानी से इसको ज्वाइन कर लेना है, कितना परफेक्ट आसानी से ज्वाइंट हो जाएगा फ्रेंड्स। आपको बराबर से रखते हुए ज्वाइन करना है, एक भी पार्ट को खींचना नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स एकदम इक्वल आ रहा है। तो हमने इस तरह दूसरी साइड की कटोरी भी ज्वाइन कर ली है। और देखिए फिर उल्टी साइड से हम इसको रख के देख लेते हैं, हाफ इंच के मार्जिन के अकॉर्डिंग हमने इसके दोनों साइड से ज्वाइन किया है। तो यहाँ पे हमारा ये पार्ट बन के कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। अब हम इस पर नीचे की साइड लेस लगा लेंगे और अब देखिए फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे। जैसे हमने इस तरह डबल फोल्ड कर लेना है। ये देखिए अब यहाँ से देखिए चेस्ट का चौथाई हमने आठ इंच लेना है, बत्तीस चेस्ट है जैसे हमने कटिंग की थी फ्रेंड। यहाँ पे देखिए आठ इंच पे हमने मार्किंग कर ली है, दो इंच हमारा मार्जिन है। अब कमर को देखिए इस तरह से मार्क करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स कमर का चौथा हमने साढ़े छः इंच लेना है और यहाँ पे भी दो इंच का मार्जिन रख लेना है। एकदम परफेक्ट देखिए फ्रेंड हमारा पार्ट आया है, कहीं से छोटा बड़ा नहीं हुआ है। अब कट लगा लेंगे तो ये देखिए इसी फिटिंग के अकॉर्डिंग इसे हम फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए और यहाँ पे हम एक बेल्ट लगा लेंगे फ्रेंड्स। तो अपने बैक पार्ट में इस बेल्ट को सिलाई करते हुए लगाएंगे फ्रेंड्स। हम बैक पार्ट को ट्रेंडी boat neck में बनाएंगे, तो बैक पार्ट को ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। Thank you.